हेलो फ्रेंस वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल फ्रेंस बता दे कि इंडिया वर्सस इगलेंड टी ट्वेंटी वर्ड कप दो हजार बाइस भारत के खिलाब सेमी फानल से पहले इगलेंड को डबल जटका लगा डेविट मलान के बाद मार्क वूड भी चोटिल हो गए ह टी ट्वेंटी वर्ड कप दो हजार बाइस में टीम इंडिया का सेमी फानल मुकाबला इगलेंड के खिलाब होना है यह मैचेडी लेट के मैदान पर खेला जाएगा मगर इस से पहले ही इगलेंड टीम को दूसरा बड़ा जटका लगा है इस्टार बले बाइस डेविट मल मलान के बाद अब इस्टार तेजगेद बाज मारकूट भी चोटिल हो गए हैं इंडिया बरसास इगलेंड टी टॉन्टी वर्ड कप 2022 आश्टेलिया में खेले जा रहे हैं टी टॉन्टी वर्ड कप 2022 22 में दूसरा सेमी फानल मैच टीम इंडिया और इगलेंड खेला जाएगा यह मुकाबला 10 नौमबर 80 लेट के मैदान पर खेला जागा मगर इससे पहले ही इगलेंड टीम को दूसरा बड़ा जटका लगा है दरसल इगलेंड टीम के स्टार बनले बाज डेविट मलान के बाद अब टेज गेद बाज मारकूड भी चोटल हो गए है ऐसे में वो सेमी फानल मैच में टीम इंडिया के खिलाब खेल पाएंगे या नहीं इस पर अभी सस्पेंस बना हुआ है मगर रिपोर्ट के माने तो मारकूड का खेलना बेहत मुश्किल है यदि ऐसा होता है तो उनकी जगा टाइमल मिल्स को मौका मिल सकता है वहीं फ्रेंट्स बता दे किर्केट फैंस के लिए बड़ी खुसका बरी है दरसल मोसम विभाग ने बताया कि भारत और इगलेंड के बीच एडी लेड में खेले जाने वाले टी-20 वर्ड कप के सेमी फानल में बारिश की संभावना नहीं है वोई फरान्स बता दे कि सेमी फानल टी-20 वर्डकप 2,022 के सेमी फानल में टीम इंडिया ने जगा बना ली है भारत के लावा ईग्लेंड और पाकिस्तान और नुजेलेंड के टीम इस वर्डकप के सेमी फानल में पहुँची है इग्लेंड से मुकाबला करना है दोनों टीमों के बीच ये ले मैच एडी लेड़ ओबल में खेला जाएगा ऐसे में आज हम आपको SME फानल के पहले एडी लेड़ ओबल के मोसम का पूरा हाल बताएंगे नोई फ्रेंट बता दी कि बारिस की नहीं है संभावना मोसम विभाक के अनुसार 10 नौवंबर को भारत और इगलेड़ के मैच के दोरान एडी लेड़ ओबल में बारिस की संभावना नहीं है SME फैंस के लिए ये बहुत बड़ी खुसका बरी है हाला कि मैच के दिन एडी लेड़ में बादल चाह रहेंगे T20 वर्ड कप के दूसरे सेमी फानल में भारत का सामना इगलेड़ से 10 नौवंबर को खेला जागा ये मुकाबला इडी लेड़ में होगा और बारिस की संभावना को देखते हुए दोनों मैच में रिजर्ट बडे उपलब्द भी रहेंगे अगर बारिस भी हो जाती है दोनों दिनों तो ये मुकाबला बारत के पच्छ में जाएगा क्योंकि भारत का रन रिक्वार्ड इगलेंड से काफी ही अच्छा है वही फ्रेंट्स बता दे कि दोनों मैचों के लिए रिजर्ब डे भी उपलब्द रहेंगे यानि अगर बारिस के कारण निर्धारी दिन मैच का नतीजा नहीं निकलता है तो अगले दिन मैच का पूरा किया जा सकेगा फ्रेंट्स बीडियो को लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फार वाचिंग